हेलो चिल्ड्रेन, आज हम हिंदी व्याकरण पुस्तक की पार्ट थ्री शब्द का अध्ययन करेंगे। शब्द को इंग्लिश में वर्ड कहते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि शब्द किसे कहते हैं। वर्णों के मेल से शब्द बनता है। शब्द कैसे बनता है? वर्णों के मेल से। जैसे घ, र, घर। घर एक शब्द है। दो वर्णों घ और र के मेल से घर शब्द बना है। इसी तरह शेर, स और र दो वर्णों के मेल से शेर शब्द बना है। कमल, इसमें तीन वर्ण है। इसी तरह तोता, इसमें भी त और मात्रा के त और त और मात्रा के मेल से बना है। टमटम, आम, ये सब शब्द हैं। बच्चों, प्रत्येक शब्द का कुछ न कुछ अर्थ ज़रूर होता है। यदि वर्णों के मेल से बने शब्द का अर्थ न हो तो उसे शब्द नहीं कहते। जैसे ल प्लस म प्लस क, लमक। लमक शब्द नहीं है क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं होता। क म ल कमल। कमल एक शब्द है क्योंकि इसका एक अर्थ है। अतः शब्द कैसे बनता है? वर्णों तथा मात्राओं के मेल से, और उसका एक अर्थ भी होता है। परिभाषा। वर्णों के मेल से बने सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं। जैसे कमल, नहर आदि। अब शब्द कितने प्रकार के होते हैं? अर्थ के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक शब्द, निरर्थक शब्द। सार्थक शब्द किसे कहते हैं? जिन शब्दों का कुछ निश्चित अर्थ हो, अर्थात ऐसे शब्द जिनका कोई अर्थ हो, उसे सार्थक शब्द कहते हैं। जैसे पुस्तक, पानी, वृक्ष, कमल, नहर, घर आदि। निरर्थक शब्द, जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता उसे निरर्थक शब्द कहते हैं। जैसे ह ह, प प, स स, ट ट आदि।
बच्चों, अब अभ्यास में पूछे गए प्रश्नों का उत्तर पढ़िए। शब्द किसे कहते हैं? आंसर, वर्णों के मेल से बने सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं, जैसे घर, बालक आदि। नंबर टू, शब्द के कितने भेद होते हैं? आंसर, शब्द के दो भेद होते हैं, सार्थक शब्द, निरर्थक शब्द। नंबर थ्री, सार्थक तथा निरर्थक शब्द किसे कहते हैं? आंसर, सार्थक शब्द। जिन शब्दों का कुछ निश्चित अर्थ हो, उसे सार्थक शब्द कहते हैं, जैसे कमल, पानी आदि। निरर्थक शब्द। जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं हो, उसे निरर्थक शब्द कहते हैं, जैसे लमक, ह आदि।